हाय फ्रेंड्स, मैं हूं नीलाक्षी तनीमा और आज मैं आपको बताने जा रही हूं Celiac Disease के बारे में। Celiac Disease पहले इतनी कॉमन नहीं थी लोगों के बीच में, लेकिन आजकल हम काफ़ी पेशेंट देखते हैं जो कि Celiac Disease से ग्रस्त हैं। तो चलिए आज बात करते हैं कि Celiac Disease आखिर होती क्या है और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं या कौन से ऐसे Symptoms हैं जो Celiac Disease में देखने को मिलते हैं और किस तरीके से हम इसे कंट्रोल में रख सकते हैं। जी हाँ, ये डिजीज़ पूरे लाइफ जिसको हो जाती है उसे ठीक तो नहीं हो सकती, लेकिन हम इसे कंट्रोल में कर सकते हैं। Celiac Disease को आप Gluten सेंसिटिविटी या सीलिएक स्प्रू के नाम से भी जानते हैं। इसमें Gluten जो होता है, जो कि एक प्रोटीन है जो अनाज में पाया जाता है, गेहूं, राई, जौ जैसे अनाज के अंदर ये Gluten पाया जाता है। ये जब डाइजेस्टिव सिस्टम में पहुंचता है और आंतों के अंदर सूजन पैदा कर देता है। जी हाँ, जो आंतों की जो लाइनिंग होती है और इसके अंदर जो एक स्ट्रक्चर होता है, फाइबर लाइक स्ट्रक्चर, जिसे हम विलाई के नाम से भी जानते हैं, उसको रप्चर कर देता है, उसको अफेक्ट करता है, जिसकी वजह से आंतों की जो क्षमता है न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करने की, डाइजेशन की, वो ख़त्म हो जाती है। इसकी वजह से बहुत सारी और भी बीमारियां हो सकती हैं, केवल पेट की ही नहीं, ये दूसरे भी अंगों को प्रभावित करता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि न्यूट्रिएंट्स के अवशोषण में या एब्जॉर्प्शन में इफेक्ट डालता है, तो इसकी वजह से कई सारी डेफिशिएंसी डिजीज़ भी हो सकती हैं। बात करते हैं इसके Symptoms की, जैसे abdominal pain, vitamin D deficiency, iron deficiency, इसके साथ ही ओस्टोपीनिया या ऑस्टियोपोरोसिस, बच्चों के अंदर उल्टी, दस्त और ब्लोटिंग भी हो सकती है। इसके अलावा वेट लॉस, वेट लॉस बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है। वेट लॉस और डायरिया दोनों एक साथ चलते हैं। उसके अलावा एब्डोमिनल पेन, और एब्डोमिनल पेन यदि किसी और दवाइयों से ठीक नहीं हो रहा है, साधारण दवाइयाँ यदि आप बार बार आपको एब्डोमिनल पेन है या फिर जो आप दवाई ले रहे हैं उससे वो एब्डोमिनल पेन नहीं ठीक हो रहा है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं जो Gluten सेंसिटिविटी है या Celiac Disease है उसकी शुरुआत हो चुकी है। इसी के साथ में स्किन प्रॉब्लम्स बहुत ही आम है, स्किन पे रैशेज़ हो जाना या फिर स्किन की डिजीज़ की शुरुआत होना, या फिर अचानक से Gluten खाने के कुछ समय बाद, यानी कि कुछ घंटे या फिर कुछ दिनों के बाद में स्किन के ऊपर कई तरह के दाने उभरना या रैशेज़ होना, ये भी इसका एक आम सिम्टम है। यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि आप वीट एलर्जी और Celiac Disease दोनों को एक साथ ना रिलेट करें, क्योंकि वीट एलर्जी और Celiac Disease में डिफरेंस होता है। वीट एलर्जी एक टाइम के बाद में ख़त्म हो सकती है, वो किसी भी जो एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट है या फिर डाइजेस्टिव डिस्कम्फर्ट है उसकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। वीट एलर्जी उसकी वजह से हो सकती है। अगर डाइजेस्टिव सिस्टम वीक है उसकी वजह से भी वीट को डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन Celiac Disease में ऐसा नहीं होता है। बार्ले या फिर राई का खाने से भी आपको सेम सिम्टम्स महसूस होते हैं। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि Celiac Disease और वीट एलर्जी दो अलग अलग चीज़ें हैं, इन्हें मिक्स ना करें। अब बात करते हैं कि Celiac Disease का डायग्नोसिस कैसे किया जाए। पहली बात तो ये मैंने आपको बताया कि Symptoms के द्वारा आप जान सकते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने आपको ये भी बताया कि इसके जो कई सारे Symptoms हैं ये बहुत आम Symptoms हैं, इस जिससे एक या दो Symptoms या दो या तीन Symptoms इकट्ठे अगर होते हैं तो हम ये नहीं जज कर सकते कि ये Celiac Disease है या नहीं। इसके लिए सबसे अहम चीज़ है ब्लड टेस्ट करवाना। उसके बाद ब्लड टेस्ट यदि पॉजिटिव आता है तो उसके बाद में बायोप्सी की जाती है, जिससे कि ये सुनिश्चित किया जाता है कि Celiac Disease प्रेजेंट है या नहीं। तो टेस्ट करवाना, जो डॉक्टर होते हैं वो पहले आपकी मेडिकल हिस्ट्री लेते हैं, उसके बाद में आपको ब्लड टेस्ट के लिए सजेस्ट करते हैं और उसके बाद में ब्लड टेस्ट पॉजिटिव आने पर उसके बाद वो बायोप्सी करने की सलाह देते हैं। अब बात करते हैं डाइट की। जी हाँ, Celiac Disease डायग्नोस होने के बाद में, कंफर्म होने के बाद में केवल एकमात्र उपाय है डाइट के थ्रू इसको कंट्रोल करना, यानी कि Gluten जो है, Gluten को Food के अंदर अवॉइड करना या उन फूड सोर्सेज को अवॉइड करना जिसमें कि Gluten प्रेजेंट है। इसके लिए सबसे बड़ी चीज़ जो ध्यान में रखने की है वो ये है कि आप जब भी कोई सामान खरीदने जाते हैं, ग्रोसरी स्टोर पे जाते हैं, किसी भी मॉल में जाते हैं या जहाँ पे फूड स्टोर्स हैं वहाँ पे जाते हैं, हमेशा ये ध्यान रखिए कि जो भी फूड आप ले रहे हैं उसके ऊपर Gluten फ्री का लेबल ज़रूर पढ़ें। Gluten फ्री का लेबल का मतलब ये है कि इस फूड के अंदर किसी भी तरीके से Gluten जो है उसका अमाउंट प्रेजेंट नहीं है, यानी कि वीट, राई, बार्ले या फिर कई प्रिजर्वेटिव और सप्लीमेंट्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर की Gluten पाया जाता है। लेकिन Gluten फ्री का अगर लेबल है इसका मतलब है कि जो भी फूड आप ले रहे हैं उसमें Gluten प्रेजेंट नहीं है। इसके अलावा जो डाइट के अंदर चीज़ें लेनी है वो फ्रूट और वेजिटेबल्स का ध्यान रखें, अवॉइड करें जो अनाज हैं उसको अवॉइड करें, और जो अनाज आप ले सकते हैं उसमें बाजरा का सेवन आप कर सकते हैं, लेकिन बाजरा बहुत ही गर्म होता है तो प्लीज़ पहले अपने डाइटिशियन से, न्यूट्रिशनिस्ट से या डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें कि आपको कौन से मौसम में और कितनी मात्रा में बाजरा का सेवन करना है। इसके अलावा कुट्टू के आटे का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन वो भी ध्यान रखें कि लिमिटेड अमाउंट में ही लें और पूछ करके लें, बिना पूछे अपने हिसाब से अपनी डाइट प्रिपेयर ना करें।
इसके अलावा फ्रूट्स, वेजिटेबल्स का भरपूर मात्रा में सेवन कर सकते हैं और प्रोटीन के लिए आप वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों तरीके के सोर्सेस पे रिलाई कर सकते हैं। फिश, चिकन, मीट, दालें, ये सब आप भरपूर मात्रा में ले सकते हैं। सब्जियों में आप सभी तरीके की सब्जियां जैसे प्याज, मशरूम, हरी पत्तेदार सब्जियां, इसके अलावा बैंगन, करेला, ये सब चीज़ें आप खा सकते हैं। तो ये तो थी बात Celiac Disease के बारे में जानकारी की। हमने जाना कि इसके Symptoms क्या क्या हैं और किस तरीके से आप डाइट के थ्रू इसको कंट्रोल कर सकते हैं। शुरुआत में हो सकता है एक दो दिन में या फिर एक हफ्ते के अंदर कंट्रोल आपको दिखना शुरू हो जाएगा। जो Symptoms हैं उसमें राहत मिलेगी Celiac Disease से, यानी कि एब्डोमिनल पेन या फिर जो इंटेस्टाइनल डिस्कम्फर्ट आप फील कर रहे हैं वो आपको बहुत कम होता लगेगा। कई लोगों में हो सकता है कि ये टाइम लेती हैं ये चीज़ें, और वो इनको ये ध्यान रखना ज़रूरी होता है कि कहीं वो किसी और ऐसे सोर्स में तो Gluten नहीं ले रहे हैं जो कि अननोन है, जैसे कि कई प्रिजर्वेटिव्स या सप्लीमेंट्स, जो Food सप्लीमेंट्स भी आते हैं उनमें भी Gluten कई सप्लीमेंट्स में डाला जाता है। और ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कि एक छोटा सा अमाउंट भी Gluten का आपकी कंडीशन को और वर्स बना सकता है। तो ध्यान रखिए, ग्लूटेन फ्री फूड्स का सेवन करिए जिन लोगों को Celiac Disease है, और टाइम टाइम अपने आप के चेकअप ज़रूर करवाते रहिए, अपने Symptoms को इग्नोर मत कीजिए। Thank you so much.